नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप देखेंगे वेन डायग्राम यानी कि वेन आरेख का Reasoning का ये क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपके यूपी ट्रिपल एस सी में आए हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि Railway में आए हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपके दरोगा में पुलिस में आए हैं। तो ये वेन डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है यही है, वेन आरेख आपको बताना है, वेन डायग्राम। देखते हैं किसका किसका दिमाग काम कर रहा है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में पहले आप उत्तर दे लीजिए, उसके बाद हम बताएंगे इसका कौन सा राइट आंसर होगा। आपको बताना है वेन आरेख, वेन डायग्राम किसका, बैगन, भोजन और सब्जी का, इनमें से कौन सा होगा। सभी लोग बताएंगे बैगन, भोजन और सब्जी का कौन सा वेन डायग्राम होगा। देखते हैं कौन कौन लोग सही जवाब दे पाते हैं। समझिएगा बात को, अगर हम भोजन की बात करें तो इसमें सबसे बड़ा है, चाहे वो भोजन में सब्जी आ जाए, अन्न आ जाए, कुछ और आ जाए, तो सबसे बड़ी जो कैटेगरी हो जाएगी वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा भैया भोजन, ठीक है। उसी में आपका सब्जी आता है, ठीक है, और सब्जी के अंदर बहुत सारे आते हैं, उसी के अंदर आपका है उसमें बैगन आ जाता है। तो यहाँ पर जो सबसे एक्यूरेट राइट आंसर होने वाला है वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बड़ा वाला जो है घेरा वो आपका हो जाएगा भोजन, ठीक है, ये वाला। उसके बाद आपका हो जाएगा यहाँ पर सब्जी, और उसके बाद हो जाएगा आपका बैगन, ठीक है। जिन लोगों ने बी राइट आंसर किया है बहुत ही अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है वेन डायग्राम, वेन आरेख आपको बताना है, किसका बताना है, माताएं, महिलाएं और डॉक्टर का। माताएं, महिलाएं और डॉक्टर का आपको बताना है वेन डायग्राम। तो देखिए महिला रहेगी, ठीक है, माता रहेगी तो महिला रहेगी, ठीक है, लेकिन हर महिला जो है माता नहीं रहती है, ठीक है। हो सकता है कि अभी उनका बच्चा ना हुआ हो, या कई लोगों का नहीं भी होता है, या फिर कई लोगों का अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है, तो उनको कहाँ पर रखेंगे आप, तो कुछ का रिलेशन बनाएंगे। कुछ महिलाएं जो है ये माताएं हैं, ठीक है, ये रिलेशन बन गया। साथ ही साथ ये याद रखिएगा, अगर डॉक्टर है तो डॉक्टर पुरुष भी होते हैं, महिला भी होती हैं, ठीक है। तो जो है सबसे पहले हम क्या करेंगे, महिला को सबसे बड़ा कैटेगरी बना सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले महिला को रख रहे हैं, उसके अंदर माताएं आएंगी, क्योंकि जानते हैं माता है तो महिला के अंदर ही आएगा, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर डॉक्टर को कुछ इस प्रकार से हम दर्शा सकते हैं। बाहर वाला ये पुरुष हो गया, या कोई और भी डॉक्टर हो सकता है, ठीक है, मतलब महिला के अलावा पुरुष भी हो सकता है, थर्ड जेंडर भी होती है। तो मतलब मेन हम बात करेंगे कि पुरुष हो सकते हैं ये वाला खाली स्थान, और देखिए कुछ माताएं भी डॉक्टर हो सकती हैं, यहाँ पर देख रहे हैं रिलेशन, और महिलाएं भी कुछ आपके डॉक्टर हो सकती हैं या होती हैं, ठीक है। नॉर्मली जो आप समाज में देख रहे हैं वही आपको आंसर करना होगा। तो कौन सा इस प्रकार का है? ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने राइट किया बिल्कुल सही, ट्रेमेंडस, एकदम आपका दिमाग एकदम तेज चल रहा है, सुपर फास्ट, दो नंबर आपको मिल चुका है, ठीक है। खुद को नंबर देते रहिए, लास्ट में देखिए कितने नंबर आपने प्राप्त किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन आ चुका है। यहां पर आपको Venn Diagram बताना है, वेन आरेख बताना है। किसका बताना है? मानव का, पक्षी विज्ञान का और व्यवसाय का। बताइए, मानव का, पक्षी विज्ञान का और व्यवसाय का। ध्यान दीजिएगा, कुछ मानव जो हैं, मानव जो हैं ये क्या करते हैं, इसके अंदर पक्षी विज्ञान का भी रख सकते हैं? नहीं। मानव का व्यवसाय से कुछ रिलेशन बना सकते हैं? हाँ, मानव मतलब कुछ आदमी, मानव इंसान जो है व्यवसाय करते हैं, तो कुछ का रिलेशन बना सकते हैं, ठीक है, मानव और व्यवसाय में, ठीक है। और पक्षी विज्ञान एक जो है मतलब कह सकते हैं कि एक स्टडी का एक टॉपिक है, तो इसको अलग रखिए, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, व्यवसाय से या कुछ और चीज़ से। तो इसको जो आप अलग करेंगे तो आपका राइट आंसर बनेगा वो है सी, ठीक है। कैसे बनेगा? हम इसमें से या इसमें से किसी को मानव मान लिए हैं और कुछ मानव जो है व्यवसाय करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं भैया? व्यवसाय, कुछ नौकरी भी करते हैं, कुछ और भी जो है प्रोफे, प्रोफेशनल कुछ होते हैं, वो अलग होता है। तो देखिए ये आपका हो जाएगा ये वाला रिलेशन, ये कोई मानव मान लीजिए, कोई व्यवसाय मान लीजिए, और पक्षी विज्ञान इसको मान लीजिए, क्योंकि ये अलग चीज़ है, कुछ इसमें मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो सी वाला जो है बिल्कुल एक्यूरेट राइट आंसर होगा। जिन लोगों ने आंसर किया वेरी वेरी गुड, एक नंबर और आपको मिल चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है Venn Diagrams बताना है, वेन आरेख आपको बताना है। पत्नियां, व्याख्याता, कामकाजी माताएं, बताइए सभी लोग बताएंगे। देखिए नॉर्मली जो आपको देखने को मिलता है वही आप आंसर करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या होता है कि अगर हम इसमें देखें तो कुछ ऐसा हम जो है रिलेशन नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन अगर देखिए ऑप्शन के हिसाब से ही आपको उत्तर देना होगा जब भी वहां पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो अगर पत्नियां हैं तो हो सकता है कि माताएं भी हों, ठीक है, क्योंकि जो माताएं हैं वो आपकी पत्नियां होंगी ही किसी ना किसी की, और कामकाजी हैं तो जरूरी नहीं है कि सभी हो सकती हैं, ठीक है, सभी नहीं हो सकती हैं, ठीक है। इसमें जो है कुछ पत्नियां भी माता भी नहीं हो सकती हैं, जरूरी नहीं है कि सभी माता हो जाएंगे, ठीक है, या फिर कुछ लोग का नहीं भी होता है, जैसे कि मैं पहले पिछले जो है क्वेश्चन पे बात किया था। और कामकाजी हो ये भी जरूरी नहीं है, ठीक है। तो कुछ का रिलेशन हम इनमें और इसमें बना सकते हैं, कुछ का रिलेशन बना दिया।
और कुछ जो है व्याख्याता होते हैं, मतलब एक जो है काम है, ये ये एक नौकरी है कह सकते हैं, या फिर कह सकते हैं एक पेशा है काम करने का, तो जो व्याख्या करने वाला जो होता है उसी को व्याख्याता कहते हैं। तो ये सभी नहीं हो सकते, कुछ हैं तो वो पत्नियां भी हो सकती हैं और क्या हो सकता है, कामकाजी माताएं भी हो सकती हैं, तो कुछ इस प्रकार का रिलेशन बनेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने राइट किया है बिल्कुल सही, वेरी वेरी गुड। इसमें से किसी को भी आप पत्नियां मान लीजिए, किसी को भी आप कामकाजी माताएं मान लीजिए और किसी को आप व्याख्याता मान लीजिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए ही एक्यूरेट राइट आंसर होगा, सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है वेन डायग्राम, वेन आरेख बताएंगे किसका, अविवाहित व्यक्ति का, बिजनेस लीडर का और पुरुष का। बताइए कौन सा रिलेशन होगा, अविवाहित व्यक्ति, बिजनेस लीडर और पुरुष। तो देखिए जब हम बात करेंगे अविवाहित व्यक्ति की, तो व्यक्ति में याद रखिएगा लड़की और लड़का दोनों आता है भैया, ठीक है। व्यक्ति मतलब क्या होता है, कोई व्यक्ति मतलब लड़की भी हो सकता, व्यक्ति नहीं थोड़ी कह देंगे लड़की को, ठीक है। तो व्यक्ति मतलब लड़का या लड़की दोनों हो सकता है। तो अविवाहित व्यक्ति यानी कि नॉर्मली आप लड़का ही समझते हैं, लेकिन अब आपको ऐसे समझना है कि व्यक्ति मतलब लड़की या लड़का कुछ भी हो सकता है। तो अविवाहित एक कैटेगरी हो गया जिसमें लड़का लड़की कुछ भी हो सकता है। बिजनेस लीडर, बिजनेस लीडर यानी कि हो सकता है कि बिजनेस लीडर लड़की भी हो, ठीक है, दोनों होते हैं बिजनेस लीडर। तो इसमें कुछ का रिलेशन बना देंगे कि और कुछ जो है विवाहित भी हो सकते हैं, तो कुछ का रिलेशन बना सकते हैं, ठीक है। बिजनेस लीडर में हम कह रहे हैं कि कुछ विवाहित हैं, कुछ अविवाहित हैं, लड़का लड़की दोनों। अब यहाँ पर पुरुष की बात कर या महिला की बात करेगा, तो पुरुष यानी कि कुछ का रिलेशन हो सकता है पुरुष, कुछ महिला भी हो सकती है, तो कुछ कुछ का जो रिलेशन बन जाएगा वो जो बिल्कुल एक्यूरेट राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी ही होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, ऑप्शन बी ही राइट आंसर होगा। जिन लोगों ने आंसर किया बी, वेरी गुड, एक नंबर और आपको मिल चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है वेन डायग्राम, वेन आरेख आपको बताना है, उपकरण हथौड़ा और चिमटा का। बताएं, देखते हैं किसका किसका दिमाग काम कर रहा है। उपकरण हथौड़ा और चिमटा का वेन आरेख, वेन डायग्राम आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे उपकरण। उपकरण के अंदर बहुत सारे चीज आ जाते हैं, ठीक है। तो हम ले लिए भैया उपकरण, इसमें बहुत सारा पिलास हो गया, कुछ भी हो गया जिससे आप कोई बढ़िया से काम कर सकते हो, उसको उपकरण कहते हैं, इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। तो हथौड़ा इसी के अंदर आएगा, चिमटा भी इसी के अंदर आएगा, दोनों में कुछ रिलेशन है नहीं है, यानी दोनों अंडे की तरह ये आपके ये ये वाला आपका हो गया उपकरण, इसी में से कोई आप हथौड़ा मान लीजिए, कोई चिमटा मान लीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने राइट किया है बिल्कुल सही है, ए वेरी वेरी गुड, एक नंबर और आपको मिल चुका है, ए राइट आंसर होगा। बड़ा वाला उपकरण हो जाएगा और किसी को भी आप चिमटा, किसी को भी हथौड़ा मान लीजिए, ए ही राइट आंसर इसका आएगा। चलिए next question, Venn diagram, Venn आरेख आपको बताना है। जल है, तरल है, पारा है, बताएंगे।
जल है, तरल है, पारा है, Venn Diagrams आपको बताना है। समझिएगा, यहां पर बात करेंगे तो यहां पर जल है, तरल है, पारा है, ठीक है। तो जल, तरल और पारा में सबसे बड़ी जो कैटेगरी हो जाएगी वो है लिक्विड, ठीक है, तरल हो जाएगा, ठीक है। जल इसी के अंदर आता है, पारा भी कह सकते हैं कि धातु है लेकिन तरल तो है, तो इसको हम कैटेगरी में रख सकते हैं। तो यानी तरल को हम इस प्रकार से बता दिए और कहीं पे जल बता दिए, कहीं पे पारा बता दिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, ए राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला है, विवाहित है और डॉक्टर है, ठीक है। महिला है, विवाहित है और डॉक्टर है, आपको बताना है सही Venn Diagrams, वेन आरेख क्या हो जाएगा। तो देखिए यहां पर जो आपका हो जाएगा विवाहित, यानी कि शादी जब हुआ है तो लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, और जब ये महिला है, ठीक है, तो कुछ जो हो सकता है विवाहित महिला हो और कुछ पुरुष हो, ठीक है। तो ये इस प्रकार का रिलेशन बना दिए, और वो उसमें आपके बिना शादी वाले और शादी वाले दोनों जो है डॉक्टर भी हो सकते हैं, यानी कि आपका कुछ कुछ का जो रिलेशन हो जाएगा ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर बी जो है जिन लोगों ने आंसर किया है वेरी गुड, बहुत ही अच्छा है, बी राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, Venn Diagrams आपको बताना है, वेन आरेख आपको बताना है। महिला है, पुरुष है, बच्चे हैं, बताइए Venn Diagrams कौन सा सही होगा इनमें से। महिला है, पुरुष है, बच्चे हैं, सभी लोग बताएंगे। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कई लोग गलती कर देते हैं, महिला है, पुरुष है, बच्चे हैं, तो अगर बात करें तो इनमें एक परिवार रहता तो हम इनको रख सकते थे, लेकिन ये तीनों अलग अलग चीज़ है। महिला यानी फीमेल की बात है, पुरुष यानी मेल की बात हो रही है, बच्चा में कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये तीनों अलग अलग हैं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है वेन आरेख आपको बताना है, Venn Diagrams आपको बताना है। लाल है, कपड़ा है, सोना है, बताइए लाल है, कपड़ा है, सोना है, Venn Diagrams कौन सा सही होगा, वेन आरेख कौन सा राइट आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा, लाल एक रंग है, ठीक है, तो कुछ कपड़े आपके लाल होते हैं, ठीक है, लेकिन सोना लाल नहीं होता है, तो इसको आप बाहर रखेंगे, ठीक है। कुछ कपड़े लाल होते हैं या लाल कुछ कपड़े होते हैं, ठीक है, ये रिलेशन बन जाएगा। और सोना को आप पीला होता है, ठीक है, तो पीला रखता तो हम यहाँ पर इसको कुछ इस प्रकार से कर देते, ठीक है, या पीले के अंदर घुसा देते सोने को, ठीक है, सोने को पीले के अंदर ही घुसाना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, लाल कपड़ा सोना, ठीक है। बी जिन लोगों ने राइट किया है वो बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, Venn Diagrams, वेन आरेख आपको बताना है। पुलिस, सिपाही और दरोगा, पुलिस, सिपाही और दरोगा का वेन आरेख सही कौन सा होगा, सभी लोग बताएंगे। पुलिस, सिपाही और दरोगा, सॉरी यहाँ पर गलती होगा, दरोगा हो गया है, दरोगा इसको समझिएगा, ठीक है।
तो देखिए इसका जो सही Venn Diagrams वेन आरेख हो जाएगा, पुलिस के अंदर ही आते हैं सिपाही और दरोगा, ठीक है, दोनों अलग अलग पोस्ट है इसलिए हमने इसको अलग अलग कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किसी को सिपाही किसी को आप दरोगा मान लीजिए, पुलिस के अंतर्गत ये सभी आते हैं, ठीक है, और बड़ी बड़ी पोस्ट भी कर सकते हैं तो आपको अलग रखना होगा क्योंकि पोस्ट अलग है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप काउंट करके बताइए आपने इतने सारे क्वेश्चन में से कितने सारे क्वेश्चन का सही जवाब दिया है कमेंट बॉक्स में। साथ ही साथ आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर जरूर जरूर कर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।